क्या आपको पता है कि shradh के महीनों में सिर्फ तीन पिंडों की पूजा क्यों की जाती है? ये तीन पिंड आपके किन पूर्वजों को खाना देते हैं? ये तीन पिंड किसका प्रतिनिधित्व करते हैं? क्यों इन तीन पिंडों की पूजा किए बिना आपके पूर्वजों को शांति नहीं मिलती है? आपके पूर्वज बिना भोजन और पानी के इन तीन पिंडों के लिए पूरे वर्ष तक तरसते रहते हैं। आज आपको the Karma इन तीन पिंडों की असली कथा बताने जा रहा है, लेकिन उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि आप the Karma channel को सब्सक्राइब कर लें और अगर आपको ये हमारा वीडियो पसंद आता है तो इसे जरूर लाइक करें और कमेंट करना भी ना भूलें। तो चलिए शुरू करते हैं shradh के इन तीन पिंडों की कथा। सबसे पहले तो ये जान लीजिए कि shradh का अर्थ क्या होता है। shradh अर्थात जिसे श्रद्धा से किया जाए। shradh sanatandharma का एकमात्र ऐसा कर्मकांड है जो ये बताता है कि आपके असली रिश्तेदार कौन हैं। अर्थात वही लोग आपके रिश्तेदार हो सकते हैं जिन्हें सूतक लगता है और वही shradh का अन्न खाने के हकदार होते हैं। लेकिन हर एक वर्ष अश्विन कृष्ण पक्ष के पंद्रह दिनों में सनातन हिंदू अपने पूर्वजों को tarpan के रूप में जल देते हैं। कई लोग pind daan भी करते हैं, लेकिन शास्त्रों के अनुसार हमेशा तीन पिंडों की ही पूजा की जाती है। ये तीन पिंड पिता, दादा और परदादा के स्वरूप होते हैं। इन पिंडों में ही हमारे पितरों का वास होता है। mahabharat के अनुशासन पर्व में इन तीन पिंडों की उत्पत्ति की कथा आती है। इस कथा के अनुसार जब एक बार पृथ्वी जल में डूबकर रसातल में चली गई थी तो भगवान नारायण ने varaha अवतार लेकर पृथ्वी को रसातल से बाहर निकाला था। जब भगवान varaha ने पृथ्वी को अपने स्थान पर स्थापित किया तो उस वक्त रसातल के जल और कीचड़ की वजह से उनके शरीर पर भी कीचड़ लग गया था। तब भगवान varaha ने इस मिट्टी से तीन पिंडों का निर्माण किया। इसके बाद खुद varaha भगवान ने इन पिंडों के जरिए पितृ पूजन किया। भगवान varaha के शरीर की गर्मी से उत्पन्न हुए तिल के बीजों से भगवान ने उन पिंडों का पूजन किया। इसके बाद भगवान varaha ने ये आदेश देते हुए कहा,
त्रयो मूर्ति विहीना वै पिंडमूर्ति धरास्ति मे भवन्तु पितरो लोके मया सृष्टा सनातना।
अर्थात भगवान varaha ने कहा कि ये तीन पितर मूर्तिहीन या अमूर्त होते हैं। ये पिंड रूप मूर्ति धारण कर प्रकट हुए हैं। लोक में मेरे द्वारा उत्पन्न किए गए ये सनातन पितर हों।
पिता पितामहश्चैव तथैव प्रपितामह अहमेवात्र विज्ञेय त्रिषु पिंडेषु संस्थितः।
अर्थात पिता, दादा और परदादा, इनके तीन रूपों में मुझे ही इन तीन पिंडों में स्थित जानना चाहिए।
नास्ति मत्तोऽधिकः कश्चित् कोऽन्योचर्यो मया स्वयं को वा मम पिता लोके अहम एव पितामहः।
अर्थात भगवान वाराह ने कहा कि मुझसे श्रेष्ठ कोई नहीं है, फिर दूसरा कौन है जिसका मैं स्वयं पूजन करूं? संसार में मेरा पिता कौन है? सबका दादा और परदादा भी मैं ही हूं। इस प्रकार ऐसा कहकर भगवान वाराह ने इन तीन पिंडों को स्वयं का रूप मानकर अपना ही पूजन किया। इसके बाद से ही ये परंपरा शुरू हो गई कि पितरों को पिंड स्वरूप ही माना जाए, क्योंकि मरने के बाद तो आत्मा शरीरहीन हो जाती है। बिना शरीर के पितरों का ध्यान हम कैसे कर सकते हैं? इसी भावना को ध्यान में रखकर नारायण के अवतार भगवान वाराह ने पितरों को पिंड का आकार दे दिया, ताकि हम अपने पितरों की पिंड के रूप में पूजा कर सकें। यहीं से इस परंपरा की शुरुआत होती है और हरेक श्राद्ध के महीने में लोग अपने मृत पिता, दादा और परदादा की पिंड के रूप में पूजा करते हैं और इसी के द्वारा वो भगवान वाराह की भी पूजा कर लेते हैं। नमस्कार।